यस।
नमस्कार, मैं astrologer numerologist vastu consultant Sarita Gupta आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बात कर रही हूँ मोती स्टोन के लिए, यानी जेम स्टोन्स में सबसे ज़्यादा मोती स्टोन के बारे में बात की जाती है। स्टोन क्यों पहना जाता है, इसके फ़ायदे क्या होते हैं और इसको, इससे हमें क्या-क्या लाभ होता है और किस तरीके से इसको पहनना चाहिए, ये सब जानेंगे। मानसिक शक्ति प्रदान करता है मोती। मोती पहनने से जो है मानसिक शक्ति, यानी क्योंकि चंद्रमा का प्रतीक है और चंद्रमा क्या है, हमारे मन को रिप्रेजेंट करता है एस्ट्रोलॉजी के अनुसार, यानी हमारे मन की स्थिति कैसी रहेगी चंद्रमा की डिग्री वाइज स्थिति पर, चंद्रमा किस घर में है, किस राशि में, इस पे बहुत बड़ा डिपेंड करता है। भागती दौड़ती और ऊंची ऊंची महत्वाकांक्षाओं का बोझ हमारी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि आज कौन भी सुकून में नहीं रह सकता। बड़े तो बड़े, बच्चे भी मानसिक तनाव और डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं। ना तो हम अपनी इच्छाओं पर लगाम है और ना ही जीवन शैली जो है संतुलित है। एक ही घर में रहते हुए लोग आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है, बातचीत नहीं है। तो मानसिक शांति के लिए हम बहुत सारे उपाय करते हैं, सब चीज़ें खोज रहे हैं। तो मानसिक शांति के लिए एक जेम स्टोन जिसको हम मोती कहते हैं, वो आपकी लाइफ में एक नया परिवर्तन ला सकता है, उसमें बदलाव ला सकता है, उसको स्ट्रांग बना सकता है। ये पाया कहाँ जाता है? समुद्र के भीतर सीप में जो पाया जाता है मोती, उसको जो है जब हम पहनते हैं तो वह हमें मानसिक शांति और जीवन में समृद्धि देने का कारक बनता है, क्योंकि ये एक ऐसा चमत्कारी स्टोन है जो आ, सभी लोग जो है अलग-अलग तरीके से इसको अलग-अलग कुंडली में भाव है, में किस राशि में है, कौन से ग्रह में है, कौन से नक्षत्र में है, इसको देख करके पहनाया जाता है। अब मोती जो है उसकी पहचान भी करना ज़रूरी है, क्योंकि आर्टिफिशियल मोती भी जो है मार्केट में बहुत मिल रहे हैं, लेकिन प्रभाव कौन सा करेगा मोती, जो आपको नेचुरल से नेचुरल मिलेगा वही स्टोन जो है आपके लिए लाभकारी है। क्योंकि स्टोन को पहनते हैं जब हम तो वो हमारी त्वचा से सीधा संपर्क करता है, और जब हमारी त्वचा से संपर्क करता है तो पूरा जो हमारा ब्लड है उस सर्कुलेशन को जो है वो प्रभावित करता है। यही ब्लड हमारे दिल और दिमाग पर जाता है और हम सही डिसीजन यानी सही निर्णय ले पाते हैं। आर्टिफिशियल मोती में ना ऑक्सीजन है ना स्पर्श से उसको कोई बेनिफिट मिलता है। इसका संबंध अगर मन में रहता है तो अगर किसी का मन एकाग्र नहीं रहता, बात बात पर गुस्सा आता है, हर बात पे परेशान हो जाते हैं, बहुत जल्दी हौच-पौच यानी हर हो जाते हैं, किसी भी परिस्थिति में घबरा जाते हैं, कहीं निर्णय नहीं ले पाते, तो मोती आपके लिए बहुत कारगर है। चंद्रमा की स्थिति के साथ साथ मोती को आप इस तरह से पहन सकते हो। सामान्यतः अगर बात करें जिनका लग्न या जिनकी राशि मेष राशि यानी एरिस, कर्क यानी कैंसर, धनु यानी सेजिटेरियस, मीन यानी पाइसिस है, वो लोग तो पहन ही सकते हैं। बाकी स्थिति के अनुसार जो है इसको पहन सकते हैं, क्योंकि हर रत्न का अपना स्वभाव व गुण होता है, किसी का ठंडा तो किसी का गर्म होता है। तो मोती जो है ठंडे स्वभाव का रत्न है, यानी जो जिसके अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी है या गुस्सा है या पढ़ाई में मन नहीं लगता, तो उनके लिए बहुत ही लाभकारी है। स्टूडेंट्स पढ़ाई में एकाग्रता नहीं ले पा रहे, काम में दिल नहीं लग रहा, तो ये मोती स्टोन जो है बहुत ही लाभकारी रहेगा उनके लिए। अगर परिवार में लड़ाई झगड़ा कलेश होता रहता है, घर में सुख शांति नहीं बनी रहती, आपस में सदस्यों का सामंजस्य नहीं है, तो मोती पहनने से जो है ये चीज़ें दूर हो जाती हैं। और कई लोगों को मोती इसलिए भी पहनाया जाता है कि जब उनकी माँ का स्वास्थ्य ठीक नहीं, यानी मोती का संबंध यानी चंद्रमा का संबंध सीधा माँ से और मन दोनों से होता है, तो माँ के स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए भी आप जो है इस मोती को पहन सकते हैं। इसके अलावा जिनको खांसी जुकाम, बलगम या ठंड से लगने वाले बुखार की समस्या है या फिर स्किन रिलेटेड कोई समस्या है, उनके लिए भी जो है ये मोती पहनाया जा सकता है। मोती की सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये छोटे से छोटे बच्चे को भी पहनाया जा सकता है, यानी कि कुछ स्टोन्स जो होते हैं सिर्फ बड़े लोगों को पहनाया जाता है, पर मोती स्टोन आप जन्म लेते बच्चे को भी पहना सकते हैं अगर उसकी कोई दशा या माँ दशा या उसके पेरेंट्स की दशा सही नहीं चल रही है। तो आपने देखा होगा ना, बच्चों को भी हम जब गले में जब पैदा होते हैं चंद्रमा का आकार का चांदी का कुछ पहनाते हैं, तो उसमें आप मोती भी डाल सकते हो। और इस निर्णय को डालने से बच्चे को जो कोई सपना आता है या डर लगता है या बच्चा किसी सपने को देख में देख करके घबरा जाता है या स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आ रही है, तो मोती बहुत कारगर सिद्ध रहेगा। अब कितने जो है वजन का मोती होना चाहिए? नॉर्मली जो है छोटे बच्चों की बात नहीं कर रही, उनके बच्चों के लिए तो अलग साइज़ का पहना जाएगा। नॉर्मली जो है सवा पाँच रत्ती का मोती पहनना चाहिए और इसे चांदी में पहना जाता है। चांदी की अंगूठी में जड़वा कर इसको आप जो है अपनी जो है कनिष्का उंगली में पहन सकते हैं। इसके अलावा अगर आप गले में पहनना चाहते हैं तो चांदी के लॉकेट में इसको जड़वा सकते हैं और इसको सफ़ेद धागे या चांदी की चेन में पहनना चाहिए। अब मोती को पहनने से पहले आपको उसको शुद्ध करना यानी उसको प्राण प्रतिष्ठित करना भी ज़रूरी है। तो आपने क्या करना है, दूध, दही, शहद, तुलसी व गंगा जल से पंचामृत बनाना है और इसमें मोती के रिंग को रख देना है। उसके बाद आपने 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप करना है और उसके बाद इसको आप गंगा जल से धोकर इसको पहन लें और इसको सोमवार के दिन सूर्योदय के एक घंटे के अंदर अंदर पहनना चाहिए। इसको शुक्ल पक्ष में पहना जाता है, इस बात का खास ख्याल रखें। आप भी मोती से जुड़ी कोई जानकारी चाहते हैं और जानना चाहते हैं कब पहनना है, कितने वजन का पहनना है और गले में पहनना सूटेबल है या फिर हाथ में पहनना है, तो इसके लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।
परामर्श के लिए सवाल पूछ सकते हैं। साथ ही अंत में इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कुछ जानकारी चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।